नमस्कार। वैदिक गणित के प्रणेता स्वामी भारती कृष्ण तीर्थ जी महाराज के जन्म दिवस की आप सबको हार्दिक शुभकामनाएँ। तो आइए जानते हैं कि भारती कृष्ण तीर्थ जी महाराज कौन थे और वैदिक गणित की शुरुआत उन्होंने कैसे की। स्वामी भारती कृष्ण तीर्थ जी महाराज, जिनका जन्म 14 मार्च को हुआ था। वैदिक मैथमेटिक्स क्या है? It is a name given to the ancient system of mathematics which was rediscovered from the Vedas between 1911 and 1918 by Sri Bharti Krishna Tirtha ji. According to his research, all of the mathematics is based on 16 sutras or word formula. Swami Bharti Krishna Tirtha ji ने वेदास में से कई सूत्रों को ढूंढा और उन्हें 16 सूत्रों और 13 उपसूत्रों में असेंबल किया, जिसे आज हम सभी अपनी कैलकुलेशंस में यूज़ करते हैं, जो हमारी कैलकुलेशंस की स्पीड को इंक्रीज़ करता है और जिससे बच्चों को कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। जो वैदिक सिस्टम ऑफ मैथमेटिक्स है, इससे डिफ़िकल्ट प्रॉब्लम्स को बड़ी ही आसानी से सॉल्व किया जा सकता है और नॉर्मल कैलकुलेशन में हम उसी कैलकुलेशन को करने के लिए काफ़ी समय लगाते हैं और वैदिक मैथ से बड़ी ही आसानी से हम कर सकते हैं इन वेरी लेस टाइम। अब जो 16 सूत्र भारती जी ने दिए हमें वो कौन से हैं, आइए देखते हैं। सबसे पहले है एकाधिकेन पूर्वेन, जिसका मतलब है पहले से एक अधिक, one more than the previous one. दूसरा है निखिलम नवतः चरमम दस्तः, सभी नौ में से परंतु अंतिम दस में से। ऊर्ध्वतीर विज्ञान, वर्टिकली एंड क्रॉसवाइज मेथड भी कहा जाता है जिसे। परावर्तीय योज्यत, ट्रांसपोज एंड अप्लाई। यवदूनम बाय द डेफिशिएंसी। तो इस तरह से यहाँ पे कई सारे सूत्र दिए गए हैं जो स्वामी जी ने हमें दिए और जो हमारे लिए बहुत ही हेल्पफुल हैं। जो तेरह सूत्र स्वामी जी ने हमें दिए वो कौन से हैं, उन्हें भी देखते हैं। अनुरूपेण प्रोपोर्शनैलिटी, वेष्टनम द ऑस्क्यूलेशन मेथड, ये डिविजिबिलिटी टेस्ट का एक मेथड है जिससे डिविजिबिलिटी टेस्ट बड़ी ही आसानी से किया जा सकता है। इसके बाद इसमें है विलोकनम बाय ऑब्जर्वेशन, द्वंद्व योग जिसे ड्यूप्लेक्स मेथड भी कहा जाता है और जो किसी भी नंबर का स्क्वायर फाइंड आउट करने के लिए बहुत ही हेल्पफुल है हमारे लिए।
तो जानते हैं कि वैदिक मैथमेटिक्स क्यों आनी चाहिए, why one should learn Vedic maths. सबसे पहले देखिए, it helps a person to solve problems 10 to 15 times faster. जो नॉर्मल क्वेश्चंस को हम सॉल्व करने में जितना टाइम लगाते हैं, वैदिक मैथमेटिक्स से वही क्वेश्चन 10 से 15 टाइम्स इजीली सॉल्व हो जाता है। It reduces burden. अब अगर हमारा क्वेश्चन जल्दी सॉल्व हो रहा है तो ऑब्वियसली हमारा बर्डन भी रिड्यूस हो जाएगा। It provides one line answer. हम अपने आंसर को एक सिंगल लाइन में दे सकते हैं। सपोज हमें मल्टीप्लिकेशन करना है, 4 डिजिट नंबर का अगर मल्टीप्लिकेशन करना है तो इसका आंसर एक सिंगल लाइन में बड़ी ही आसानी से दिया जा सकता है। It is a magical tool to reduce scratch work and finger counting. आप सारी कैलकुलेशंस अपने माइंड में ही कर सकते हैं। It increases concentration and creativity. हमारी कंसंट्रेशन और क्रिएटिविटी भी इंक्रीज करता है। Now benefits of Vedic maths, इसके क्या बेनिफिट्स हैं? सबसे पहले fast calculation as compared to conventional method. It provides one line mental and super fast methods along with quick criss cross checking system. Vedic maths की एक खास बात यह है कि इसमें एक सिस्टम दिया गया है जिससे हम अपनी क्वेश्चन को रीचेक बड़ी ही आसानी से कर सकते हैं। जैसे एक बीजांग मेथड होता है, हमने कोई भी कैलकुलेशन की, चाहे एडिशन है, डिवीजन है, सब्ट्रैक्शन है, हमें वो चेक करना है कि हमारी कैलकुलेशन ठीक है या नहीं है, तो हम उसको उसी मेथड से करने की बजाय हम बीजांग मेथड का इस्तेमाल करते हैं, तो उससे हम अपनी चेकिंग को बहुत ही जल्दी कर लेते हैं। तो वो बहुत ही हेल्पफुल मेथड है कोई भी क्वेश्चन को रीचेक करने के लिए। So it increases the concentration and improves confidence. अब जब हमारी कैलकुलेशन जल्दी हो जाती है तो अपने आप ही हमारे अंदर कॉन्फिडेंस आने लग जाता है कि मैथमेटिक्स जो है वो बहुत ही ईजी सब्जेक्ट है। So it removes phobia of mathematics. It converts a tedious subject into a playful and blissful. Students learn with smiles. Generally mathematics को एक बोरिंग सब्जेक्ट माना जाता है, पर अगर हमारा इसमें इंटरेस्ट डेवलप हो गया तो यही सब्जेक्ट हमें बहुत ही इंटरेस्टिंग लगता है। सो वैदिक मैथमेटिक्स से हम अपने मैथमेटिक्स को बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में समझ सकते हैं। It improves overall abilities of the students and helps in logical thinking. So इससे लॉजिकल थिंकिंग भी इंक्रीज होती है, क्योंकि यहाँ पर हम फास्ट कैलकुलेशन करते हैं किसी भी क्वेश्चन की, तो इससे हमारी logical thinking and reasoning ability increase होती है। तो हम सभी को वैदिक मैथमेटिक्स सीखना चाहिए और हर बच्चे को इसके सारे टेक्निक्स आने चाहिए जिससे कि वो अपने कैलकुलेशंस में इसे अप्लाई कर सकें। और स्पेशली यह मेथड कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में बहुत ही हेल्पफुल है स्टूडेंट्स के लिए। So we all should learn Vedic maths.